आज की इस वीडियो में दो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स के बारे में हम बात करने वाले हैं। पहला कैंसिल मेंबरशिप के बारे में, दूसरा ओ फाउंडर लॉगिन के बारे में। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि यस्टरडे यानी कि कल से हम सभी के ओ फाउंडर माय प्रोफाइल में एक ऑप्शन दिख रहा है कैंसिल मेंबरशिप का। हालांकि ये ऑप्शन बहुत सारे फाउंडर्स को पहले भी दिख रहा था, बट यस्टरडे मैक्सिमम सभी फाउंडर्स को ये ऑप्शन दिख रहा है उनके प्रोफाइल में। तो हम सभी के मन में एक सवाल है कि ये ऑप्शन क्यों दिया गया है, यानी कि इसका क्या यूज है। फ्रेंड्स, जैसा कि इसके नेम से ही पता चलता है कैंसिल मेंबरशिप, यानी कि मेंबरशिप को कैंसिल करने का ऑप्शन, यानी कि ओ फाउंडर को क्लोज करने का ऑप्शन है। बट ध्यान दीजिएगा, बट यहाँ पर कंपनी की तरफ से अभी कोई भी इंफॉर्मेशन नहीं आया है एंड ना ही ऐस ने कोई भी इंफॉर्मेशन दिया है। सो प्लीज़ जब तक कंपनी की तरफ से कोई भी इंफॉर्मेशन नहीं आती है या फिर ऐस सर खुद इसके बारे में इंफॉर्मेशन नहीं देते हैं, तब तक आपको कोई भी यहाँ पे स्टेप्स नहीं लेना है, आपको आगे प्रोसीड नहीं करना है। जैसा कि ये कैंसिल करने का ऑप्शन है, तो मुझे उम्मीद है यहाँ पे कोई भी फाउंडर्स अपना मेंबरशिप कैंसिल नहीं करना चाहता है। सो आपको गलती से इस ऑप्शन पे क्लिक नहीं करना, गलती से भी आपको इस ऑप्शन पे क्लिक नहीं करना फ्रेंड, ध्यान दीजिएगा, नहीं तो आप चेक करने के लिए इस ऑप्शन पे क्लिक करें एंड अपना यहाँ पे मेंबरशिप आप कैंसिल कर लो। सो प्लीज़ आप गलती से भी इस ऑप्शन को टच मत कीजिएगा। ये ऑप्शन उन लोगों के लिए है जो रिफंड लेना चाहते हैं, मतलब मेंबरशिप को कैंसिल करना चाहते हैं, तो उनके लिए ये ऑप्शन दिया गया है। सो प्लीज़ वेट कीजिए इन्फॉर्मेशन का, कंपनी यहाँ पे इन्फॉर्मेशन देगी या फिर ऐसा खुद इन्फॉर्मेशन देंगे, तब हमें आगे यहाँ पे प्रोसीड करना है। सो इस ऑप्शन के बारे में आपको ज़्यादा सोचने की जरूरत नहीं है, आपको घबराने की जरूरत नहीं है, क्योंकि ये ऑप्शन है मेंबरशिप को कैंसिल करने का, तो इसके बारे में ज़्यादा मत सोचिए एंड कंपनी के इन्फॉर्मेशन का वेट कीजिए फ्रेंड्स। एंड इसके बाद आपको नेक्स्ट पॉइंट के बारे में बताना चाहता हूँ लॉगिन के रिगार्डिंग। यहाँ पे कुछ फाउंडर्स को, कुछ ही फाउंडर्स हैं जिनको लॉगिन के रिगार्डिंग यहाँ पे प्रॉब्लम आ रही है एंड ये प्रॉब्लम मुझे भी थी फ्रेंड, ठीक है ना, कि जब यस्टरडे यानी कि, आ, कल आ, जब मैं अपने ओ फाउंडर अकाउंट को लॉगिन कर रहा था ofounders dot net website पे, तो सेशन एक्सपायर्ड का नोटिफिकेशन आ रहा था, मैसेज आ रहा था बार बार, ठीक है ना। तो मैं अपना ओ फाउंडर अकाउंट लॉगिन नहीं कर पा रहा था एंड ऐसे और भी कुछ फाउंडर्स हो सकते हैं जो अपना ओ फाउंडर अकाउंट लॉगिन नहीं कर पा रहे थे ofounders dot net website पर, एंड हो सकता है कि आज भी वो अपना ओ फाउंडर अकाउंट लॉगिन ना कर पा रहे हों, ठीक है ना। तो इसका एक सोल्यूशन है, बहुत ही सिंपल सा सोल्यूशन है। आप एक काम कीजिए फ्रेंड, इसके लिए आप एक काम कीजिए, और एक चीज़ आपको और बताना चाहता हूँ कि आप अपना जब onpassive ecosystem लॉगिन करते हो, I hope आपको पता होगा, फिर भी मैं आपको बता देता हूं कि जब आप अपना onpassive इकोसिस्टम लॉगिन करते हो, सो डैशबोर्ड पर सबसे ऊपर लेफ्ट साइड में जो आपका मेनू बार है डॉट डॉट करके, आप उस पर जब क्लिक करते हो तो वहां पर ओ फाउंडर का टैब दिखाई देता है। सो उस टैब पर जैसे ही आप क्लिक करोगे तो क्लिक करते ही आपका ओ founder back office login हो जाएगा। आपको वहां पर ईमेल आईडी और पासवर्ड फिल करने की जरूरत भी नहीं पड़ेगी। तो अगर आपको कोई प्रॉब्लम आती है तो आप इकोसिस्टम के जरिए भी अपना ओ फाउंडर अकाउंट को लॉगिन कर सकते हो।
अब इसके बाद आपको बताने वाला हूं कि आप ofounders dot net website पर अपना अकाउंट कैसे लॉगिन कर सकते हो। अगर आपको कोई भी एरर आ रहा है, यानी कि सेशन एक्सपायर्ड का अगर आपको एरर आ रहा है, तो इसका सॉल्यूशन क्या है। इसका एक सिंपल सा सॉल्यूशन है कि आप अपने ब्राउज़र को, आप जो भी ब्राउज़र यूज़ करते हो, गूगल या क्रोम ब्राउज़र को, उसको एक बार प्ले स्टोर पर जाकर अपडेट कर लो। अपडेट करने से पहले अगर आप लैपटॉप पे ओपन कर रहे हो, फिर डेस्कटॉप पे या फिर मोबाइल पे, जिस भी सिस्टम पे आप ओपन कर रहे हो, तो अपडेट करने से पहले आप एक बार रीस्टार्ट कर लो। रीस्टार्ट करने के बाद आप अपने ब्राउज़र को अपडेट कर लो प्ले स्टोर पे जाके। अपडेट करने के बाद आप ट्राई करो लॉगिन करने के लिए। अगर लॉगिन हो जाता है तो सब कुछ ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। अगर लॉगिन नहीं होता है तो इसका एक और सेटिंग आप कर सकते हो। सो आप जो भी ब्राउज़र यूज़ करते हैं, गूगल ब्राउज़र या फिर क्रोम ब्राउज़र, फॉर एग्जांपल मैं क्रोम ब्राउज़र यूज़ करता हूँ। सो क्रोम ब्राउज़र पे आप कुछ सेकंड के लिए मैं लॉन्ग प्रेस करूँगा, कुछ सेकंड के लिए मैं प्रेस करके रखूँगा। सो जब मैं कुछ सेकंड के लिए प्रेस करके रखूँगा तो यहाँ पे कुछ ऑप्शन आएंगे। देखिए आप देख सकते हैं न्यू टैब है ना, और नीचे आपका दो ऑप्शन और है रिमूव ऐप इन्फो का। तो मुझे ऐप इन्फो पे क्लिक करना है। ऐप इन्फो पे जब मैं क्लिक करूँगा तो यहाँ पे कुछ ऑप्शन ओपन हो जाएंगे। एंड यहाँ पे ओपन होने के बाद सबसे पहले हम यहाँ पे स्टोरेज में जाएंगे, स्टोरेज यूजेज में। ये देखिए स्टोरेज यूजेज में हम जाएंगे सबसे पहले। एंड यहाँ पे दो ऑप्शन हमारे आते हैं, सबसे नीचे लिखा हुआ है कैच, तो यहाँ पे क्लियर कैच पे हमें क्लिक करना है। पहली चीज़ ये हमें करना है। दूसरा चीज़ मैनेज स्पेस पे क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद एक ऑप्शन और आएगा, सबसे नीचे हमें उस पर क्लिक करना है, clear all data. Clear all data पे हमें क्लिक कर देना है, राइट, और ओके कर देना है। ओके करने के बाद इसे हमें एक बार बैक करना है। एक बार बैक करने के बाद सबसे ऊपर लिखा हुआ है फोर्स स्टॉप, तो हमें फोर्स स्टॉप पे क्लिक कर देना है। फोर्स स्टॉप पे क्लिक करने के बाद एक बार और क्लिक कर देना है नीचे फोर्स स्टॉप पर, ठीक है ना। फोर्स स्टॉप पे मैंने क्लिक कर दिया। क्लिक करने के बाद अब मैं यहाँ पे अपने क्रोम ब्राउज़र पे आ जाता हूँ। क्रोम ब्राउज़र को मैं ओपन करता हूँ। ओपन होने के बाद सबसे पहले आपको कुछ इस तरीके का इंटरफेस दिखेगा। एक्सेप्ट एंड कंटिन्यू आपको क्लिक कर देना है। And yes I am in, अगर आपका ऊपर आपका ईमेल आईडी दिख रहा है, अगर ओके है तो आप यस I am इन पे क्लिक कर दीजिए। एंड आपका जो क्रोम ब्राउज़र है वो नए तरीके से ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पे अपना ofounders dot net website open कीजिए, अपना ईमेल आईडी और पासवर्ड फिल कीजिए। डेफिनेटली आपका 100% आपका ओ फाउंडर अकाउंट लॉगिन हो जाएगा फ्रेंड। मैं आपको क्यों बता रहा हूँ फ्रेंड्स, क्योंकि मेरा भी अकाउंट यस्टरडे लॉगिन नहीं हो पा रहा था। जब भी मैं लॉगिन करता था एक नोटिफिकेशन आता था सेशन एक्सपायर्ड का। तो सेम प्रोसेस मैंने भी किया है जो मैंने अभी आपको बताया है। तो मेरा अकाउंट अब सक्सेसफुली लॉगिन हो पा रहा है, अब लॉगिन करने में कोई भी दिक्कत नहीं आ रही है। सो आप इसी प्रकार से जो मैंने प्रोसेस बताया आप खुद कीजिए। अगर आपको सेशन एक्सपायर्ड का नोटिफिकेशन आ रहा है लॉगिन करते समय, तो अगर आप ऐसा करते हो सो डेफिनेटली आपका अकाउंट सक्सेसफुली लॉगिन हो जाएगा, कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। सो प्लीज़ जिनका भी ये प्रॉब्लम आ रहा है आप इस प्रोसेस को फॉलो कीजिए, डेफिनेटली आपका अकाउंट लॉगिन हो जाएगा फ्रेंड्स।